आपका स्वागत है हमारे चैनल ग्लांस अकडमी पर फ्रेंड्स हम लेकर आएं आपके लिए यूपी पीसे प्री 2023 के लिए मॉडल पेपर जो है दे आइस के इसका हम फरस्ट पार्ट कर चुके हैं सेकेंड पार्ट हमारा है और इस सेकेंड पार्ट स्टार्ट करने से पहले उ दूशन है हमारा 37 निम्रखित कतनों पर विचार केजिए पारा अमलगम बनाने वाली धातू है हाइडोजन सलफाइड के उपस्तिती के कारण पीतल का रंग जो है हवा में फीका पड़ जाता है जस्ता गैल्वनाइजेशन में प्रियुक्त होने वाली प्रमुक धातू है क योशन हमार नेक्स देखते हैं कौन सा एक सुमेलित नहीं है सेंटरल लेप्रोसी इंस्टिट्यूट आग्रा में है राष्टी मानसिक विकलांग हैदरावाद में है और उच्च रच्छन पसूरोग प्रियोग का संस्थान आपका कहा है भोपाल में राष्टी द्रिष्ट सही नहीं है क्योशे नमर 39 देखते हैं प्यूस ग्रंती से स्राविठ होने वाला हार्मोन कौन सा है जिसमें सरीर में सजल संतुलन को बनाय रखने में सहयक है वेसोप्रीन हर्मोन ल्यू्तिन आईजिंग हर्मौन समैट्रोपिन हर्मौन लीटी ओटिक हर्मौन तो इसका एंशर है आपका A. बेशोप्रेसीन हर्मौन जो है वो प्यूस ग्रंथी से निकलता है और सरीर में जुतर जल्ण संथूलन को बनाया रखने में शहयक होता है और लूटीनाइजिंग हर्मोन क्या करता है यह पूर्सों में नर हर्मोन के सिक्रेशन को प्रेडित करता है सो मैटर ट्रोपिन हर्मोन आपके सरीर में व्रिध्धी को नियंतरित करता है Question number 40 निम्लिकित रोगों में से कौन सा एक फफूद जनीत रोग नहीं है या कवक जनीत रोग कवक भी इसी को कहते हैं फंगस भी इसी को कहते हैं एथलीट फूट, दमा, गंजापन, निद्रा रोग तो इसका एंसर है D निद्रा रोग जो है आपका प्रोटो जोवा से होता है प्रोटो जोवा या परजिवी भी हम कह सकते है प्रोटो जोवा या परजीवी दमाग, हाथ, खुजली, एथलीट, फूर्ट, गंजा, पन ये सभी आपके कवक से होता है question number 41 है निमलखित में से कौन सा एक अन्वानसिक रोग नहीं है थैलिसीमिय, डाइन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम, फाइलेरिया, हीमोफीलिया तो इसका एंसर है आपका C, फाइलेरिया जो है अन्वानसिक रोग नहीं है फाइलेरिया जो रोग होता है वो गोल क्रीमी से होता है, किससे होता है गोल क्रीमी गोल क्रीमी से होने वाला रोग है हीमोफीलिया जो है आपका एक अन्वांसिंग लिंगन लिंग जो है सहलगन रोग है जिसमें क्या होता है रुधीर का थक्का नहीं बन पाता तो हीमोफीलिया में क्या नहीं हो पाता रुधीर का थक्का नहीं बन पाता कौन से विटामिन के कारण यह होता है अपनों कमेंट बॉक्स में अंसर दीजे और डाउन सिंड्रोम जो है एक अन्वानसिक विकार है इसमें क्या होता है कि मंगोली जड़ता आता है थैलेसीमिया एक अन्वानसिक रोग है यह भी और हीमोग्लोविन के संसलेशन की छमता नह ही रह जाती है क्योंशे नमर फॉट्टीवन देखते हैं कि फॉट्टीटू है हमारा कि कवक अपना भोजन स्वैम नहीं बना पाते हैं कवको में पढ़ हरित का भाव होता है तो इसका एंसर है आपका ए कथन ए सही है ए आर दोनों ही सही हैं दोनों दूसरे की ब्याख्या भी कर रहे हैं क्योंकि कवक अपना भोजन नहीं बना सकते हैं और इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है क्लोरोफिल को ही हम क्या करते हैं पढ़ हरित करते हैं क्लोरोफिल question number 43 देखते हैं कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है फल है, खाने योग भाग है तो सेप का जो भाग हम खाते हैं वो पुस्पासन होता है काजू का जो भाग खाते हैं वो बीजपत्र कहलाता है लीची का जो भाग खाते हैं वो एरिल होता है गेहूं का जो भाग हम खाते वो कौन सा होता है भूर्ण पोशन होता है भूर्ण पोशन तो इसका एंसर हो जाएगा D, D option सही नहीं है क्योंकि गेहूं का जो भाग हम खाते वो क्या होता है भूर्ण पोशन और आपका लीची जो होता है एरिल, काजू का बीच पत्र, सेव का पुस्पासन क्यूशन नंबर है 44 भारत में पर्माड उर्जा विभाग के स्थापना 1954 में हुई थी पर्माड उर्जा विभाग की अधिस्था प्रधानमंत्री करता है तो इसका एंसर है अपका क्यूशन नंबर है 45 कौन सा सही सुमेलित नहीं है पर्माड विद्दूत ग्री है और स्थितित दे रहा है तरा तारापूर जो है आपका महाराष्ट में स्थित है कैगा आपका करनाटक में स्थित है और काकरापार आपका गुजरात में स्थित है रावत भाटा कहां है ये र रावत भाटा राजस्थान राजस्थान तो इस तरह से आपका एंसर हो जाएगा डी डी ऑप्शन सही नहीं है क्यूश्य नंबर है 46 46 46 से लेके 76 तक हम फर्स पार्ट में कवर कर चुके हैं सेकंड पार्ट में हम करेंगे 77 से निम्लखित कत्नों पर निम्लखित कत्नों में से कौन सा एक लाल रूधीर कडिकाव या रबीसी के संबन में सत्ते हैं इन्हें एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं ये केवल कसेरू की प्राणियों में ही पाया जाते हैं हीमोग्लोबीन नामक प्रोटीन रंजक के कारण इसका रंगलाल होता है सभी कथन सकते हैं तो इसका एंसर हो जाएगा आपका डी सभी कथन सकते हैं नेक्स क्वेश्चन को देख लते हैं जा नमर है 78 कि निम्लखित में से कौन सा कारे कार्बोहट्रेट का नहीं है यह मंड या स्टार्च के रूप में संचीत इंधन का कार्य करते यह डीने तथा आर अने का घटक होता है हीमोगलोबीन के रूप में यह सरीर में गैसी समवहन का कारी करता है यह सरीर को उर्जा प्रदान करने के मुख्य स्रोत होते हैं तो इसके एंसर हो जाएगा आपका सी हीमोगलोबीन के रूप में यह सरीर में गैसी समवहन का कारी कौन करता है हेड्रोजन ऑक्सीजन से मिलकर बना है और सभी कथन सही है नेश्ट देखते हैं क्यूस्टिन है वर है 79 सुची फर्स को सुची सेकेंड से सुमिलित करना है फीलो क्यूनोन किस्ते संबंदित है तो यह विटामिन के का रसाइनिक नाम है फीडो क्यूनोन और टोकोफेराल जो है विटामिन E का रसाइनिक नाम है एसको रोफाइटल जो है हमारा विटामिन A का नाम है जिसे हम रेटिनाल भी कहते हैं विटामिन A का जब आपका सामाने नाम देता है तो रेटिनाल देता है यहाँ पे एसके रोफाइटल नाम दे रहा है और से आपके अंसर हो रहा है A, Next Question कू देखते हैं, Question Number is at music मनुस्त में पाएजाने वाला परिसंच्रनघ्र होता है खुला बंद बंद तथा दोहरा परिसंच्न ऋर्णत और खुला तथा दोहरा तो इसके अंसर हो जाएगा B, कि मनुस्त्य में जो भी परिसंचरन तंत्र पाया जाता है, वो बंद पाया जाता है, बंद परिसंचरन तंत्र पाया जाता है, परिसंचरन तंत्र में रूधीर बंद नलिकाओं से होकर बहता है, इसमें रूधीर अधिक दाव एवं अधिक गती से बहता है असभी कसे रूखी प्राण्यों में परिसंचरन तंत्र पाया जाता है ुरोра निमनीखित हर्मोणों में से कौन सा निर्धारन वाला हर्मोन कहला घर पका निर्धारन क्वाला हर्मोन करता है जो 2 पोज स्टारन रिलयक्सीन अंडरोजन libs जिसके एंसर है B गर्ब का निर्धारण करने वाला हर्मोन जो है पुजेस्ट्रोन है estrogen को हम beauty हर्मोन भी कहते हैं beauty हर्मोन भी कहते हैं कौन हार्मोन है जो नर में पाया आता है आपको कमेंट बॉक्स में एंसर दीजिए क्योश्य नंबर है 82 नेफ्रोन व्रिक या क्रिड्नी की कार्यात्म की काई है नेफ्रोन ही रूधीर के रासायनिक संगठन का वास्तविक नियंत्रत है सत्य कथन कौन सा है तो इसका एंसर है आपका सी दोनों ही जो हैं सत्य या किड्नी में लगभग एक लाग 30,000 सुच में लिकाएं होती है जिन्हें हम क्या करते हैं नेफ्रोन को उस्तरजन की इकाई भी कहते हैं क्योश्य नंबर है 83 निम्लखित में से किस एक की कमी से दांत जड़ने की समस्तिया उत्पन्न हो जाती है या दांत गिरने लगे तो और जाते हैं फ्लोरीण आयोडीन और टोकोकफिराल इसका इंसर है आपका फ्लोरीण की कमी से जात जो है जड़ने लगते हैं इसका मुझ हिस रोत क्या होता है पीने का पानी मचली चाह है ऐसंधी बलड की क मैसी riel ब्लड की नहीं ये ब्लड की कमी से होताह जब ब्लड को म ग्रम्थी में व्रिद्धी हो जाती है थाई राइड जिस्ते क्या होता है घेंगा रोग हो जाता है और टोकोफेराल की कमी से बांज पन एम नपुनसक हो जाते हैं महीला बांज हो जाती हो और पूरुस क्या होते है नपुनसक हो जाते हैं तो टोकोफेराल का रसाइनिक नाम क्या है तो विटामिन इनाम है नेस्ट क्यूशन नमबर है 84 अंत्रिच इस्थित टेली स्कोपों से प्रिथवी स्थित टेली स्कोपों की तुलना में ब्रह्मांडी पिंडों के अधिक स्पष्ट प्रतिवीम प्राप्त होते हैं एक्स किरन गामा किरन इन्फ्रारेड एवं अधिकांस परावैगनी विकिरन का प्रेशन केवल अंत्रिच में ही संभव है तो इसका कथन है आपका ओप्शन है ए और आट दोनों ही सही हैं दोनों एक दूसरे की व्याख्या भी कर र होते हैं क्योंकि एक्स किरन गामा किरन इन्फ्रारेड एवं अधिकांस परावैगनी विकिरन का प्रेशन केवल अंत्रिच में ही संभव होता है क्यों से नंबर है 85 लंबे अंत्रिच यानों में अंत्रिच यात्रियों को निम्लिखित में से किस एक की बीमारी का सामना करना पड़ता है एक रख्त चाप अस्दियां कमजोर होता है कि इसमें अंत्रिच यात्रियों का कमी का सामना करना पड़ता है अस्दि घनत्व कम होने से अस्दियां कमजोर हो निम्रखित कत्नों पर विचार किजिए इंद्र धनुस हमेशा सूरी की दिशा के वीपरीत दिशा में दिखाई देता है इंद्रनुस के दोनों सी मांत वांड़ पट बैगनी एम लाल होते हैं दोनों 1 12 वजे इंद्र धनुस दिखाई नहीं देगा। कौन सा सत्य कथन है। इसका एंसर है D. उप्रोगत सभी सत्य कथन है। इंद्र धनुस सुरी की दिशा के विप्रीत दिशा में दिखाई देता है और इंद्र धनुस के दोनों सिमान तो याणि उपर और सबसे लास्ट मतब सबसे टॉप पे और सबसे लास्ट में वर्ण पट जो है वैगनी का होता है और फिर नीचे वारा लाल होता है यह दो पहर 12 बज़े इंद्रद नो दिखाई नहीं देता है लाल रंग का तरंग दैर्द सबसे अधिक होता है लाल रंग का तरंग दैर्द सबसे अधिक होता है लाल रंग का तरंग दैर्द सबसे अधिक होता है लाल रंग का तरंग दैर्द है यह अधिक होता है और जो बैगनी रंग का तरंग दर्ध है ये क्या होता है कम होता है इसका कम होता है इसका अधीक है जैस्ट अपोजिट कर जिए दोनों सही हो जाएगा नेस्ट गुश्चन को देखते हैं 88 नम्मर क्यूश्य तापमान में बढ़ होतरी के साथ यह किसी द्रव की सान्यता पर क्या प्रभाव पढ़ता है सान्यता बढ़ जाती है सान्यता अब परिवर्थित रहती है सान्यता पहले बढ़ेगी बाद में घटेगी तो इसके अंसर ह आपका भी साणिता घर जाती है ताप मानमे बढ़ोतरी के साथ किसी द्रव की सानिता घर जाती इसका साइन का प्रमुक कारण है ताप मान में व्रिद्धी होने के पस्चात अणों की गतिज ंर्ज स्कूरों बढ़ जाती है कूशनड नमबर कौन सा सही सुमेलित है इसकी बात की जा रही है तो देखते हैं विद्धुत मोटर विद्धुत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलती है यह बात सही है बैटरी जो है आपका रसायनिक उर्जा को विद्धुत उर्जा में परिवर्तित करती है यह बात भी सही है डायनमो आपका यांत्री कुर्जा को विद्धू तूर्जा में परिवर्तित करता है तो इसमें जो है सभी कथन आपके सही हैं विद्धूत मोटर क्या करता है विद्धू तूर्जा को यांत्री कुर्जा में विदलता है बैटरी आपको रसायनी कुर्जा को विद्धू तूर्जा म अभिक्रिया सिध्धांत पर कारी करता है कौन सा कथन? सत्य है तो इसका एंसर है A केवल एक सही है एडवर्ड टेलर को Father of Hydrogen Bum कहते हैं क्या कहते हैं इनको Father of Hydrogen Bum Hydrogen Bum जो है नाभिकी संलेन की प्रक्रिया पर आधारित है तो नाभिकी संलेन तो है किस्ट की प्रक्रिया पर आधारित है तो संदिस यहाँ नींतित नहीं होती यहाँ पर नींतृत होती है और्पणर के सललेयाल की अभिक्रिया पर आधारित है तो इस तरह से आपका også हो değil एक कही सही है क्षहे नंबर है नंद कर आधारित है निम्ल पर विचार कीजिए उपरोक्त में से कौन सा इन्पुट डिवाइस है उसे बताना है तो देखते हैं माउस माउस आपका इन्पुट डिवाइस है और प्रिंटर जो है आपका प्रिंटर यह input device नहीं है क्योंकि यह output करता है print जो है जब हम सब कुछ दे देते हैं उसके बाद print हमें निकल के प्राप्त होता है तो वह output होता है monitor monitor भी आपका input device नहीं है keyboard जो है हम कुछ भी पहले type करेंगे तब तो कुछ होगा तो यह भी हमारा input device होता है और light pin जो pin का हम use अभी यह कर रहे हैं यह भी हम input दे रहे हैं ठीक तो इस तरह से हमारा answer हो जाएगा A 145 answer सही है input device आपका mouse है और mouse के बाद keyboard है और light pin है यह सब ही क्या है आपके input device है output device में आपका printer है प्लाटर है monitor यह सब कौन सी है तो output device है next question कौन सा सही सुमेलित नहीं है देखते हैं अंत्रिच अनुप्रियोग केंद्र अहमदाबाद में इस्थित है भारती सुदूर समवेदन संस्थान आपका देहरा दोन में इस्थित है विक्रम सारभाई अंत्रिच केंद्र जो है केरल के ट्रिविन्दर में इस्थित है कहाँ पे है केरल यू आर राव उपग्रह केंद्र कहां इस्थित है तो यह आपका करनाटक बंगरूलू में इस्थित है कहां पे बंगलूरू बंगलूरू करनाटक में इस्थित है इसका एंसर हो जाएगर D option सही नहीं है Q93 लसिका में उपश्थित कौन एक हानी कारक जिवाड़ू का भच्छन करके रोगों की रोग थाम में सहायक है कार्टेक्स, लाइपेज, लिम्फोसाइट्स, निफ्रान तो इसका एंसर है C लिम्फोसाइट्स, लसिका एक हलके पीले रंग का द्रव है, लसिका उतक से हिर्दय की और एक ही दिसा में बहता है, कहां से बहता है, तो उतक से या टीसू से लेके हिर्दय की और बहता है लसिका में पाये जाने वली कणिकाय जो है लिम्फोसाइट कहलाती है, ये वास्तों में स्वेत रूधिर कणिकाय या जिन्हें हम WBC कहते हैं, कणिकाय होती है, जो हानी कारक जिवाणुओं का भच्छन करती है, करके रोगों की रोगथाम में सहायक भी होती है, आगे चलते क्यूशन नंबर है 94, मोत्र कर पीला रंग उसमें उपस्थित वरणडग यूरोक्राम की कारण होता है, यूरोक्रोम हीमोग्लोविन के विखंडन से बनता है, तो इसका एंसर है आपका B, A और R दोनों ही कथन सही हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे की ब्याक्ख्या नहीं कर रहे हैं, तो जो मोत्र का पीला रंग होता है, वो यूरोक्रोम होता है, इसी वरणडग के कारण ही होता है, Q95, सभी प्रोटीन में पाया जाता है जस्ता, नाइट्रोजन, फास्पूरस, तामबा, तो इसका एंसर है B, नाइट्रोजन, प्रोटीन जली, प्रोटीन जटिल कार्वनिक योगिक होते हैं, जो 20 अमिनो अमले से बनते हैं, एक प्रोटीन किसे मिलकर बनता है, तो 20 अमिनो अमले से मिलकर बनते हैं, अमिनो अमले से मिलकर बनते हैं, मानो शरीर का लभग 15 परिशत भाग जो है प्रोटी नंबर है 96 सुची 1st को सुची 2nd से सुमेलित करना है करना है आ tierra करते हैं 16 विटामिन ज़ tara तो रासाईिक नाम है उसे हम क्या करते हैं परिया पायरी डाकसिन और विटामिन का जो रासाई् It中 है तो तो राईबो फ्लेविन राइबो फ्लेविन अब विटामिन D का रसाइनिक नाम होता है केलसी फिरॉल अब विटामिन E का जो रसाइनिक नाम है वो क्या है टोको फिरॉल तो इसका एंसर हो जाएगा आपका D आपका एंसर है D, B का सिक, A का जो है 4 और B का है आपका 3, D का है, D का है आपका 2 Question number 97, विज्ञान तथा और द्योगी का नुसंधान परिषत का अध्यच होता है रच्छा मंतरी, प्रमुख वैज्ञानिक सलाखार, राष्पति, प्रधान मंतरी तो इसका एंसर है आपका दी विज्ञान तथा और द्योगिक अनुसंधान परिशत का अध्याच कौन होता है प्रधान मंत्री होता है इसकी स्थापना जो है 1942 में की गई थी कब की गई थी 1942 में इसका मुख्याले जो है दिल्ली में है कहां है दिल्ली में नेक्सक्राइब्स क्योंशन नमबर है नाइंटी एट सुची फर्स को सुची सेखेंड से सुमेलित करना है डेखते हैं है भारत डॉनोमक्स डॉनोमक्स कि इसकी स्थापना जो है है थाधराबाद में की गई है मजगाउं डाग लिमिटेड जो है आपका बुंबई में की की गई है गार्डन रीच वर्कसाप लिमिटेड की स्थापना कुलकाता में की गई है तो इसका एंसर है आपका ए क्यूश्य नंबर है 99 रच्छा अनुसंधान विकास संग्ठन की स्थापना जिसे हम डी आर डी ओ भी करते हैं डी आर डी ओ इसके स्थापना वर्ष पूछ रहा है तो इसके स्थापना वर्ष 1962-1982-1958-1970 इसके अंसर हो जाएगा आपका सी की डी आर डी ओ की स्थापना उन्नी सो ठामन में की गई थी उन्नी सोस्ती में सोतन्त रयों रच्छा नुसंधान विकास विभाग को गठित किया गया था इसी के तहत आगे चलते हैं इसके अध्यच्छ कौन है डी आर डी ओ के आप लोग कमेंट बॉक्स में अंसर दीजिए कि डी आर डी ओ के अध्यच्छ वर्तमान में कौन है क्योशन नंबर है 100 निम्डखित में से कैला माइन किसका आयसक है जिंक, कापर, आयरन, पारा तो इसका अंसर है जिंक कैला माइन का एक आयसक है कैला माइन का आडविक सूतर जो है अफी टू, ओफोर, जेड़ेन होता है क्योशन नंबर है 101 सुची फस्ट सरी अभी कथन, कथन और कारण दिया हुआ है देखते हैं पारा को लोह पात्र में रखा जाता है यह लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता है इसका एंसर है कथन और कारण दोनों ही सही हैं दोनों इबुसरे की ब्याख्या भी करते हैं पारा अन्य धात्वों के साथ मिलकर एक धात्वी घोल बनाता है जिसे अमलगम कहते हैं जब पारा लोहे के संपर्क में आता है तब यह अमलगम नहीं बनाता है पारा को जो है quick silver भी कहते हैं पारा को क्या कहते है quick silver quick silver कृतिम वर्षा किस रसाइनिक उस्ते कराई जाती है आप लोग जरा उसका नाम बताईएगा question number 102 कौन सा कथन असत्ते है जिन विलायनों में जिन विलायनों का पियज मान साथ से कम होता है वे अमली होते है जिन विलायनों का पियज मान साथ से अधिक होता है वे छारी होते है उदास इन विलायनों का मान जो है पियज मान साथ होता है तो इसका एंसर है आपका D इन में से कोई एसत नहीं है सबी गथन सही है जब पियच मान जो है पियच मान जब साथ से कम रहता है तो वो अमली होता है जिस विलैन का जो पियच मान है साथ से अधिक रहता है साथ से अधिक रहता है तो वो छारी होता है जिनका सिफ सात होता है वो क्या होते हैं वो उदासीन होते हैं Question number 103 जिन मिस्तरित रब्ब्यों के कृथनांकों में बहुत कम अंतर होता है उनका प्रिथकरन रिम्लखित में से किस विधी द्वारा किया जाता है प्रभाजी आश्वन विदी द्वारा वन लेखन द्वारा आश्वन द्वारा क्रिस्टलन द्वारा तो इसका एंसर है A प्रभाजी आश्वन विदी द्वारा जो है किया जाता है जिन मिश्रिद रभ्यों के कतनांकों में पहुत कम अंतर होता है उनका प्रिथक कराण जो है प्रभाजी आश्वन विधी द्वारा किया जाता है भुगर्व से निकलने वाले खनीच तेल, सुध पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल इन सभी का प्रिथक कराण हम किस से करते हैं तो प्रभावी प्रभाजी आश्वन विधी द्वारा करते ह हैं जली वायू से विभी नगय से भी इसी विदी के द्वारा प्रिथक की जाती हैं क्योशन नमर 104 आर्याने में थाइमीन के अस्थान पर कौन सा स्थान कौन सा छार होता है गौाइनिंग साइटोसाइनीन इरेसिल एडिनीन तो इसका एंसर है यूरेसिल पाया जाता है थाइमीन के अस्थान पर 80CG 80 होता है एटी डबल वान बनाता है और सीजी जो है ट्रिपल वान बनाता है तो यह होता है एडिनीन यह होता है थाइमीन यह है आपका साइटोसाइनीन और यह है आपका ग्वावानीन तो यहां पर क्या होता है इस जी क में होता है और यह दोनों आपका DNA में पाया जाता है DNA में आपका ATCG पाया जाता है और RNA में जो है AT और CG के जगाए CU पाया जाता है AT हो गया और CU पाया जाता है ठीक नेस्ट क्योश्चन क्योश्चन नमबर 105 क्लोरीन द्वारा किसी पदार्थ का विरंजी करन करने के पस्चात क्लोरीन के आधिक को समाप्त करने के लिए प्रयोग किया गया पदार्थ कहलाता है C. प्रतिक क्लोरीन द्वारा किसी पदार्थ का विरंजी करन करने के पस्चात क्लोरीन के आधिक को समाप्त करने के लिए प्रयोग किया गया पदार्थ कौन सा है क्लोरीन द्वारा किसाइड क्लोरीन के मिस्टों को यू क्लोरीन कहते हैं कि question number 6 अ झा दोनी तरंगों के एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक रंगों के रूप में गमन करने में पर निम्लखित में से क्या परिवर्थी तरहता यह तरंग्द्य चार्व अवरिति आय्थ तो इसके एंसर है आपका C, आवरिती जो है वो अपरीवर्टित रहता है, जब ध्वनी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसकी चाल, आयाम, तरंग, देर्ध, ये सब परीवर्टित हो जाते हैं, परंतु आवरिती नहीं बदलती है, अता किसी भी माध्यम में ध्वनी की चाल ध्वनी की आवरिती पर निर्भर नहीं करती है Question No.107 HAL HAL द्वारा निर्मित हलके लड़ाकु हेलिकाप्टर को भारती वायु सेना में समलित किया गया इसका नाम क्या है प्रचंड विक्रांत अजे वारियर तो इसका एंसर है आपका A प्रचंड HAL हिंदुस्तान एरोनौटिक लिमित द्वारा निर्मित हलके लड़ाकु हेलिकाप्टर को भारती वायु सेना में समलित किया गया इसका नाम प्रचंड है हेलिकाप्टरों को पाकिस्तानी सीमा के निकट जोद पूर वायु सेनिक केंद्र पर ही तैनात किया जाएगा हलके वजन के कारण सत्रूब के काफी उचाई पर उचाई पर बने ठिकानों को द्वस्त करने में इसकी सहता ली जाएगी तो कौन बनाया इसको हेल दवार बनाया गया है जिसका नाम क्या है प्रचंड नाम है प्रचंड क्या है एक हेलिकाप्टर है ध्यान रखियेगा अर्ध चालकों के संब्ध में निम्लखित कत्दों में से कौन सा सत्य है इनकी वैदुचालकता अचालकों की अपिछा बहुत अधिक होती है इनकी वैदुचालकता अचालकों के अपिछा बहुत कम होती है तो इसके अंसर है आपका C दोनों ही कथन सही है अर्ध चालकों के संबंद में जो है ये दोनों ही कतना आपके सही है अर्ध चालक कैसे पदार्थ होते हैं जिनकी वैदु चालकता आचालकताओं की अपिछा बहुत अधिक होती है लेकिन चालकों की अपिछा बहुत कम होती है इन पदार्थों का ताप बढ़ाने पर इनकी प्रतिरोगधता घड़ जाती, जैसे सिलकान, जर्मेनियम, ये सबी आपके अर्धचालक हैं, जर्मेनियम, और सेलीनियम, ये आपके अर्धचालक होते हैं. प्राक्रितिक रूप से प्राप्त निम्लिखित इननों में से कौन सा एक भारत के परमाण रियक्टरोप में प्रियूगत होता है, गैसोहाल, यू 500, यू 238, इन में से कोई नहीं? तो इसका अंसर है C, यू 238 का प्रियोग, या हम कहां इसी को यूरेनियम 238 का प्रियोग हम इन्धन के रूप में करते हैं, प्राक्रितिक रूप से प्राप्त होता है, यूरेनियम 238, परमाण रियक्टरों में प्रियोग किया जाता है, एक 110 नमर्ट क्यूप्चन है, निम्लिखित में से किस एक प्रक्रिया का उप्योग, ठोस सुधियों के सुध्धी करण के लिए नहीं होता है क्रिष्टली करन उर्धोपातन आश्वन इन में से कोई नहीं तो इसका एंसर है सी आश्वन का जो है आश्वन की प्रक्रिया का उपयोग तरल असुद्धियों के सुद्धिकरन के लिए किया जाता है कौन से तरल ठोस के लिए नहीं तरल असुद्धियों को सु क्यूस्टिन नमर है 111 हेपेटाइटेस एक कारण यक्रित में संक्रमन हो जाता है या दूसित खादिपदार्थो यानि दूसित जल के सीवन से होता है या एक विशाण उजन्य रोग है कैसा है तो यह वायरस से होने वाला रोग है वायरस से होने वाला रोग है जो हेप्टो वायरस नामक विशाणू से होता है जिसका प्रसार मल अथ्वां गोबर द्वारा होता है या एक संक्रमनी रोग भी है हेपेटाइटेस जो है संक्रमनी रोग भी है रोगी के संपर्क में में आने से फैलता है यह जो रोग है कि सोरो यह वैसकों में काफी अधिक होता है आगे चलते हैं क्योंशन नंबर है 112 एवर ग्रीनिंग सब्द प्रायय प्रियोग में आता है परियावरां के संदर में पेटेंट के संदर में विमारी के संदर में मिसाइल तकनीक के संदर में इसका एंसर है बी पेटेंट के संदर में जो है एवर ग्रीनिंग सब्द का प्रयोग किया जाता है समानते या ट्रिप्स प्रावधानों के अंतरगत पेटेंट 20 कि यह के लिए प्रण किया जाता है या प्रणत कंपनिया ब्रहं कर देती हैं या इनी बढ़ाती जाती है अपने पेटेंट को माइट हैं पतर्ण सरकार ड्वारा अब है तथा निर्माता को दीया जाता है कौन साथ असत्य कथन है टर्मिनेटर बीज प्रोदोकी के संबन में कत्नों पर विचार करना है इसमें जेनेटिक इंजिनिरिंग द्वारा बीज के कुछ गुडों को प्रिथक कर दिया जाता है एवं उसके अस्थान पर अन्य जीनों को समावेसित कर इच्छित परिणाम प् जैसे तो इसके अंसर है आपका A केवल दो ही असत्य है और पहला आपका सत्य है कि से जो हम लाग कमाना चाहते हैं यानि बहुत अच्छी पेदावार चाहते हैं तो वह बहुत अच्छा गर hem जो जीन बहुत अच्छे अगर उनको मिलाएंगी तो उससे पैदावार भी अच्छी होगी तो यही बात गय रहा है कि टर्मिनेटर भीज में क्या होता है कि कि इच्छित परिणा प्राप्त किया जाते हैं आगे चलते हैं क्योश्य नंबर है 114 निम्ल की तक्नों पर विचार कीजिए नैनो तक्नीक की अधार्णा को 1969 में सवर्प्रथम भौधिक सास्त्री रीचर्ड फिनमैन ने प्रस्तूत किया इसके लिए उन्हें नोबल पुरस्कार प्रदान किया गया कौन सा कथन सत्य है तो इसका एंसर है एक और दो दोनों ही सत्य है कि नैनो तक्नीक की अधार्णा उन्नीस औनैनिस में सवर्प्रथम किस ने किया था तो फिनमैनने किया था और इनह नोबल प्रस्कार भी प्रदान किया गया था तो एक नैनो तक्नीक से के इसके मघर्ण की तना होता है सब्सक्राइब और एक नाइनो मीटर के होता है और एक नाइनो इसकोल टू एक से लेके सो तक के बीच की जो विंदू होते हैं उसे हम क्या कते हैं नाइनो क्यूस्टियन नमबर 115 निम्रिखित कतना पर विचार कीजिए प्राया सोन्य डिग्री सेंटिग्रेट से 150 डिग्री सिल्सियस के नीचे के ताप मान को क्रायोजिनिक तकनिक कहते हैं इस तकनिक में हाइडोजन तथा आकसीजन क्रम सा आकसी कारत तथा इंधन के रूप में कार देखते हैं प्राया सोन्य डिग्री के नीचे जैसे माइनेस 150 डिग्री सल्सियस हम कह रहे हैं के नीचे के मान को क्रायोजोणी तकनिक कहते हैं जर्विचालिट राकेटों के प्रणोदक बहुत कम ताप मान पर भरे होते हैं इस तरह के राकेट इंजन में अत्यदिख हाइडोजन गैस सुन्य से लेके 253 डिग्री सलसियत कम तापमान पर एवं द्रवित ऑक्सीजन जो है गैस सुन्य से 183 डिग्री सेंटीग्रेट के कम तापमान पर इसको भरा जाता है कि नेस्ट कुश्चन देखता है 116 डिग्रेट है किसी द्रव का ताप बढ़ाने पर उसका प्रिष्ट अतना बढ़ता है घड़ता है और प्रिवर्थी ते रहता है कोई प्रभाव नहीं पढ़ता तो इसका एंसर है B घड़ता है किसी द्रव का अगर हम तापमान बढ़ाते हैं तो उसका जो प्रिष्ठ तनाव है सर्फिस टेंशन जो होता है वह घड़ जाता है कि द्रव के सोतंतर प्रिष्ट में कम से कम छेत्रफल प्राप्त करने की प्रवित्ती होती है जिसके कारण उसका प्रिष्ट तनाव जो है सदेव प्रिष्ट जो है उसका सदेव तनाव की स्थिती में रहता है इसे ही हम प्रिष्ट तनाव कहते हैं द्रव का ताप बढ़ाने पर प्रिष्ट तनाव कम हो जाता है और क्रांतिक ताप पर यह सुन्ने हो जाता है Q717 चंदर्मा पर लोलग घड़ी ले जाने पर वह सूस्त हो जाएगी उसका आवर्थ काल बढ़ जाएगा A और B दोनो इन में से कोई नहीं तो इसका अंसर है आपका C चंदर्मा पर हम अगर लोलग घड़ी ले जाते हैं तो बस उस्त हो जाएगी और उसका आवर्थ काल बढ़ जाएगा यह दोनों ही कथन सत्य हैं चंदर्मा पर लोलग घड़ी ले जाने पर उसका आवर्थ काल बढ़ जाएगा क्योंकि चंदर्मा पर जी कमान प्रित्वी के जी मान का एक बटा 6 गुना होता है चंदर्मा पर है जो गृत्वी का मान क्या होता है गृत्वी बल का मान क्रित्वी के गृत्वी मान के एक बटा 6 गुना होता है एक बटा 6 गुना आगे चलता है Question No.18 निमलिखित में से कौन सा एक विद्धुत चुम्बी की तरंग नहीं है गामा किरण और रक्त किरण परावैगनी किरण ध्वनी तरंग तो इसका एंसर है अपका D ध्वनी तरंग जो है विद्धुत चुम्बी की तरंग नहीं है वे तरंगे जिनके संचरण के लिए किसी माध्यम की आऊसकता नहीं होती है अर्थात वे निर्वात में गमन करती है उसे हम क्या कहते हैं विदुत चुम्भी की तरंगे होती हैं आगे चलते हैं कि क्यूश्य नंबर 119 यदि कोई 10 मीटर से 10 मीटर प्रती सेकेंड से सम्तल दर्पन की ओर चलता है तो उसे दर्पन में अपना प्रतिवीम किस चाल से अपनी ओर आता हुआ प्रतीत होता है 5 मीटर 20 मीटर 25 मीटर 0.5 मीटर तो इसका एंसर है आपका 20 मीटर प्रती सेकेंड से सम्तल दर्पन में किसी वस्तु का प्रतिवीम जो है कालपनिक वस्तु के बराबर यों पार्स उसका उल्टा बनता है तो हम देखते हैं यदि कोई व्यक्ति वी चाल से चल रहा है किस चाल से वी चाल से चल रहा है वी चाल से धर्पन की ओर चलता है तो धर्पन में उसे अपना प्रतिवीम जो है टू वी चाल से नजर आता है कि वो जो है अपने आपको देखता है कि वो दो गुने चाल से चल रहा है तो इस तरह से हम प्रस्त में देखेंगे कि वीच कोल्टू हमें कितना दिया है मतलब चाल कितनी दे रहा है हमारा दस मीटर प्रतिसेकंड दस मीटर प्रतिसेकंड अजब प्रतिविम की चाल को हम देख रहे हैं प्रतिविम की चाल को जब हम देख रहे हैं तो वह मीटर प्रती सेकेंड किस तरह से हमारा एंसर हो जाएगा B क्यूस्टेन नंबर है 120 कौन सा सही सुमेलित है विद्धित फ्यूज जो है तीन प्लस सीसा विद्धित फ्यूज जो है 60% मतब 63% जो है तीन होता है इसमें और 37% सीसा जो है 37% सीसे की मिस्र धातु का बना होता है आपका विद्धित फ्यूज इसका गलनांक जो है कम होता है इसका उपयोग परिपत में लगे उकर्णों की सुरच्छा के लिए किया जाता है विद्धूत मोटर क्या करता है यह विद्धूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में परिवर्तित करता है विद्धूत मोटर आपका विद्धूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में किसमें यांत्रिक में यहां पुल्टा दिया हुआ है तो यांत्रिक उर्जा में बदलता है विद्धुत मोटर विद्धुत उर्जा को यांत्रिक में डायनमो जो है यांत्रिक को यांत्रिक उर्जा को विद्धुत उर्जा में बदलता है अब माइक्रोफोन जो है ध्वानी उर्जा को ध्वानी फ्यूज किस से मिलकर बना होता है तो टीन और सीशा से मिलकर बना होता है और विद्दूत मोटर जो है आपका वो विद्दूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में डाइनमो आपका यांत्रिक उर्जा को विद्दूत उर्जा में बदलता है माइक्रोफोन ध्वानी उर्जा को विद्धू तूर्जा में बदलता है, इस तरह से आपका एंसर हो जाएगा A, कि एवल A कही कथन सही है, Q121, आतिस बाजी के दौरान हरा रंग किसकी उपस्थिती के कारण होता है, स्ट्रांसियम, बेडियम, नाइक्रोम, फ्रांसियम, इसका एंसर है आपका B, बेडियम के कारण जो है, क्या दिखता है हमें हरा रंग दिखता है, जबकि लाल रंग हमें इस्ट्रांसियम के कारण दिखता है, सादी में जाते हैं वहाजें दिखाए दिखाए देता है लाल रंग के कारण बहुता है किई क्यूस depend on के पूछ रहा है वाटर गैस आपका कार्बन मोनो आक्साइड प्लस हाइड्रोजन से मिल कर बना है प्रोड्यूशर गैस आपका कार्बन मोनो आक्साइड प्लस नाइट्रोजन से मिल कर बना है अप्राकृतिक गैस आपका मेथेन और इथेन से मिल कर बना है नेस्स क्यूशन के देखते हूं क्यूशन नंबर 113 मद्दान के समय मद्दाताओं की उंगली पर निसान लगाया जाता है यह जो निसान होता है यह किस मतलब किस रासाइनिक से बनाया जाता है मतलब जो आपके स्याही होती है नीले रंकी वो किस रासाइनिक ततों से बनाया जाता है silver nitrate, silver chloride, silver bromide, silver sulphate तो इसके अंसर है आपका A, silver nitrate से बनाया जाता है, silver nitrate को lunar caustic भी कहते हैं, क्या कहते हैं, lunar, इसका दूसरा नाम भी दे के पूछ सकता है कि lunar caustic, lunar caustic, silver nitrate का आणने नाम क्या है lunar caustic, यह जल में अतिधिक भी ले होता है, खिजाब बनाने तथा चांदी चड़ाने में इसका उपियोग किया जाता है, मद्दान के समय मद्दताओं की उंगली पर इसी नासान को लगाया जाता है, जो जल्दी मिटता भी नहीं है, उसे हम क् caustic, silver bromide का प्रियोग हम किसमें करते हैं, फोटोग्राफी में, किसमें करते हैं, फोटोग्राफी, आगे चलते हैं, question number 124, सूची first को सूची second से सुमेलित करना है, तो देखते हैं, जूठा सोना, जूठा सोना जो होता है, iron pyrites होता है, सफेस सोना जो है, सफेस सोना हम किसे कहते हैं, प्लेटीनियम को कहते हैं, सफेस सोना, क्विक सिल्वर, अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, क्विक सिल्वर किसे कहते हैं, पारा को कहते हैं, लीथार्ज, लीथार्ज किसे कहते हैं, तो लेड ऑक्साइड को हम क्या कहते हैं, लीथा लुखा-सोना, आयरन, पायराइट, सफेस, सोना, प्लेटीनियम, क्विक-सिल्वर जो है पारा, और लिथार जो है आपका लेड आकसाइड? तो इसका एंसर है आपका C. इससे ध्यान से याद कर लिजे क्योंकि ये क्यूस्टिं पूछे जाते हैं एकजाम में. question number 125 निम्लखी तरंगों को उनके बढ़ते तरंग दैर्ध के रूप में ब्याक्त करने में कौन एक विकल्प सही है देखते हैं इसका हम तो इसके एंसर हो जाएगा आपका C विद्धु чुंब की स्पेक्ट्रम में सामिल विभिन विकल्णों को हम तरंग दैर्ध के संदर में आरोवी क्रम में लगा रहे हैं कि जिसका तरंग दैर्ध है प्रण दैर्ध को हम लेम्डा से फिर द्रिस से प्रकास आएगा आगे चलते हैं क्योश्य नंबर है 126 जुलाई 2022 में निम्लखित राज्यों में से कौन सा एक वाड़िक जिक वाहनों को इमर्जनसी रिस्पόंस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला भारत का प्रतमराज्य बन गया पंजाब हरियाड़ हिमाचल प्रदेश उत्रकांड तो इसका एंसर है आपका सी हिमाचल प्रदेश जुलाई 2022 में हिमाचल प्रदेश वाणिजिक बहानों को इमर्जन्सी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम से जोडने वाला भारत का प्रथम राज्जी बन गया है इस प्रणाली के तहट जो है वाहनों को भारी भारत में कहीं भी ट्रेक किया जा सकेगा कि ये वाहन कहां है 127 नमबर है मद्य प्रदेश में इस्थित निमलिखित जिलों में से किस एक को जुलाई 2022 में देश का प्रथम हर घर जल जिला घोसित किया गया इसके एंसर है D, बुरहानपूर को मद्य प्रदेश में इस्थित बुरहानपूर जिलों को जुलाई 2022 में देश का प्रथम हर घर जल जिला घोसित किया गया बुरहानपूर देश का पहला जिला बना जहां सभी कितने हैं 254 गावों में लोगों को सच पेजल मिल रहा है और किस स्टेट को मिला है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में एंसर दो Q2 नमबर है 128 निम्रकित कंदों पर विचार कीजिए जून 2022 मेराष्ट मंडल सासना दच्चों की बैठक नेरोबी केन्या में आविजित की गई इस बैठक में भारती प्रतिनीधी मंडल का नेतरुत धानमंत्री नेरे मोदी ने किया कौन सा कथन सत्य है तो इसका एंसर है D एक भी कथन सत्य नहीं है मतलब ना तो फर्स्ट सही है नहीं सेकिंड सही है आपका एंसर 26 ये कौन सा राष्टा मंडल अध्यश था तो 26 वा था 26 वा राष्टा मंडल सासना देच्छों की बैठक जून 2022 में कीगाली रवांडा में हुआ कहां हुआ रवांडा के कीगाली में रवांडा के कीगाली में हुआ रवांडा के कीगाली में आविजित हुआ जे संकर प्रसाद ने किया इस सम्मेलन की विशय बस्तू या जो थीम थी वह क्या थी डिलिवरींग ए कामन फ्यूचर कनेक्टिंग इनोवेटिंग टासफार्मिंग थी एक बार फिर स बोल दे रहे हैं ली डिलिवरींग एक कामन फ्यूचर, कनेक्टिंग, इनोवेटिंग, टास्ट फार्मिंग, क्यूशन नंबर है 129, चुलाई 2022 में एयर एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल वर्ड द्वारा जारी वर्ड एयरपोर्ट ट्रैफिक डेटा सेट 2021 के अनुसार विश्व के सबसे ब्यस्ततम हवाई अड़ों की सूची में निम्लखित में से कौन सा एक प्रथम अस्थान पर है तो इसका एंसर है आपका भी अटलांटा हवाई अड़ा, USA जुलाई 2022 में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल वर्ड द्वारा जारी वर्ड एयरपोर्ट ट्रैफिक डेटा सेट 2021 के अनुसार विश्व के सबसे ब्यस्ततम हवाई अड़ों की सूची में अटलांटा हवाई अड़ा प्रथम अस्थान पर है भारत की दिल्ली स्थित इंद्रा गांधी अंतरराश्टी हवाई अड़े को जो है अदकित में से किस अस्थान पर संपन हुआ स्लसण एल्मो जर्मनी मॉंत्रील कनाड़ा प्लाइम आउठ ब्रित N slide ऐस्देंस rigtर है एस्सलास एल्मो जर्मनी में आद जी इवेन देसों का तो फोटीन वा सिखर समेलन जो है जो दो हजार तेज में जापान में प्रस्तावीद किया जाना है तो जी सेवन का फोटीनाई वा सिखर समेलन कहां होगा चापान में होगा एक सो इतीस जून 2022 में सीडिनी इस्थित इंस्टिट फॉर इकोनोमिक्स एंड पीस द्वारा जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा है एक सो तीन, एक सो चालिस, एक सो पैतिस, एक सो बैयालिस तो इसका एंसर है आपका सी, एक सो पैतिसवा स्थान है, ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत का स्थान एक सो पैतिस नंबर पी है, ये एक सो तीरसर देशों की सूची है, कितने देश सामिल है, तो एक सो तीरसर देश सामिल है इसमें, अन्तिम स्थान पे जो है अफगानिस्तान है, कौन है, अफगानि यूटू का प्रत्थम सिखर सम्मेलन वर्चुल माध्यम से संपन हुआ इस समों में कौन से देश समलित हैं भारत इजराइल स्री लंका USA UAE इसका एंसर हो जाएगा आपका यूटू है इंडिया इजराइल इंडिया इजराइल हो गया अपका और यूटू का मतलब है USA प्लस यूएई ये यू है दो बार यू है तिसलिए यू टू हो गया दो बार आई है इसलिए आई टू हो गया इसे ध्यान रखियेगा ये पूछा जा सकता है जुलाई 2022 में देश के पहले अंतरास्टी बुलियन एक्सचेंज का उध्गाटन कहां किया गया अंतरास्टी बुलियन एक्सचेंज का उध्गाटन किया गया इसका एंसर है आपका गांधी नगर गुजरात में अंतरास्टी बुलियन एक्सचेंज का उध्गाटन किया गया इसका उध्गाटन जो है 2022 में गांधी नगर के गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक सिटी में किया गया था यह भारत का पहला तथा विस्व का तीसरा अंतरास्टी बुलियन एक्सचेंज है भारत का फर्स्ट है और अंतरास्टी नंबर पर थर्ड पर है नेस्ट क्वेश्चन 134 नंबर के जुलाई 2022 में जुलाई 2022 में निम्खिर में से किस एक एधिस्टा में नियूंतन समर्थन मूले MSP को अधिक पारदर्सी एवन प्रभावी बनाने के लिए एक समीति का गठन के इंसरकार द्वारत किया गया संजे अग्रवाल सत्वरी चोटाला सीला एस गाउली अरिंदम मुखर जी तो इसका एंसर है आपका संजे अग्रवाल के अध्यस्ता में कमिटी गठित हुई MSP के लिए वो कौन सी है संजे अग्रवाल आगे चलते हैं क्यूशन नंबर 135 जुलाई 2022 में अपधार मंतिर नानव मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के जालाउन जिले से बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे का उध सब्सक्राइब तो इसके अंसर है B 296 किलोमीटर इसकी लंबाई है हाईवे की जालोन से और यह साथ साथ राज्यों से मताब साथ जिलों से होके गुजरेगी जिसमें कौन-कौन से है आपका चित्रकूट आएगा चित्रकूट और बान्दा महोबा हमीरपूर हमीरपूर जालोन जालोन औरेया औरेया इतावा यह साथ जिले से होकर गुजरेगा इसकी अधार सिला कब रखी गई तो फरवरी 2020 में रखी गई थी फरवरी 2020 में इसकी अधार सिला रखी गई थी आगे चलते हैं क्यूश्य नंबर है 136 जून 2022 में उतर पुदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित नात्न द्वारा उतर पुदेश के किस अस्थान पर संत कबीर अकादमी एवं अनुसंधान केंद्र का घटन किया गया तो इसका एंसर है कसी मगहर संत कबीर नगर में मगहर में ही कबीर ज आदमी अनुसंधान केंद्र का स्थापना की गई इसते आप याद कर सकते हैं इस चीज को आगे चलते हैं जितने विक्यूशन यूपी जा रहे हैं उसको तो आप लोग रट जाईए दुयून 2022 में केंद्री आवासियम सहरी कार्यमंत्रा ले द्वार निर्माण स्रमिकों क को कोशल प्रसिचन हेतू किस एक योजना का सुवारम किया गया है इसमाइल 75 पीम स्री सार्थक निपूर तो इसका इंसर है डी कब आई सिच्छक दिवस पर अब सिच्छक दिवस कम बनाया जाता है आप लोग इसका एंसर दीजे इस्माइल 75 जो है किसने लॉंच किया है तो इसामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्राले द्वारा लॉंच किया गया है आगे चलते हैं जून 2022 में केंद्रिगी एवं सहकारिता मंत्री अमीस भारा राष्टी जनजाति अनुसंधान संस्थान का उधघाटन की सस्थान पर किया घ्या है तो इसके अंसर है और नाय दिल्ली में ज्हर में अमिसंधाः ने रास्टी जन जाती अनुसंधान संस्थान की स्थापना की आगे चलते हैं क्यूशन नंबर है बन थर्टी नाइम जुलाई दो हजर बाइस में प्रधान मंत्री निर्मोदी द्वारा भारती दोसीना के ये निर्मित देश के पहले पाईलट रही ड्रोन का नावरण किया गया जिसका नाम क्या है है 2009 वरुन नाम है इसका यह पाईलट रही ड्रोन है यह द्रोन एक बार उडान भरकर 25 कL sexyarus तक जा सकता है कि क्योश्य नंबर है 140 जून 2022 में केन सरकार द्वारा निमलिखित में से किसे संयुक्त राष्ट में भारत के स्थाई प्रतिनिधी के रूप में नियुक्त किया गया है रूचिरा कंबोच नवीन तिरूम मूर्ति आर्चंद्र सिखर संदीप कृष्ण मूर्ति इसका संयुक्त राष्ट में भारत के स्थाई प्रतिनिधी के रूप में नियुक्त किया गया है कि इस पदपर वह टीयस मूर्ति का स्थान लेंगी इससे पहले कौन थे टीएस मूर्ती वहाँ पे नियूप्त थे आगे चलते हैं क्यूशन निम्बर है 141 विश्व का सबसे वड़ा द्वी वार्सिक अंतराश्टी बहुपच्छी समुद्री अभ्यास रिम पैक 2022 का आयोजन कहां किया गया तो इसके अंसर है ए हवाई द्वी पैम दच्छनी कैलिफोर्निया यूएसे में रिम पैक का आयोजन किया गया है 29 जून से लेके अगस 2022 के मद्विश्व के सबसे बड़े द्वी वार्सिक अंतराश्टी बहुपच्छी समुद्री अभ्यास रिम पैक 2022 का आयोजन हवाई द्वी पैम दच्छनी कैलिफोर्निया में किया गया इस अभ्यास की जो मुख्य वस्तु थी यानि थीम थी वो क्या थी कैपेबल एड़ाप्टिव और पार्टनर्स आएके चलते हैं इसमें भारत भी सामिल था याद रखिएगा यह इंपोर्टेंट लाइन है कि भारत भी इसमें सामिल था नेशनल लीग सर्विस अथार्टी द्वारा जुलाई 2022 में भारत के किस राज्जी में पहली एंड टू एंड डीजिटल लोक अदालत सुभारम किया गया मध्यप्रोदेश में हरियाना में गुजरात में राजस्थान में तो इसका एंसर है आपका डी राजस्थान में किया गया है कहां किया गया है राजस्थान में किसके दौरा नालसा के दौरा यह डेजिटल लोक अदालत उन लंबित विवादों को निपटने में मदद करेंगे जो मुकदमेवाजी के प्रथम चरण में है यह प्लेटफॉर्म क्या कहलता है एंड टू एंड समाज प्रक् कहां पर किया गया नरे दमदी स्टेडियम अन्पडबाद。 घ्रम ने अरुर्थ में ऐरुन चटीडिय दिल्ली चिंन स्वामें स्ट इडियम मंगलूुरू У्थ को इसका एंशर है जवाहां लालन ने श्टेडियम में यह निया गया है इसका आयोजन जो है जुलाई मतलब 28 जुलाई से लेके 10 अगस्त के मद्ध किया गया यह ओलम्पियाड अंतरराष्टी सत्रंज महासंग द्वारा आयोजित किया गया था विश्वनाथन आनंद इस ओलम्पियाड में खिलाडियों के मेंटर बने कौन बना विश्वनाथ आनंद विश्वनाथ आनंद यह क्या थे मैंटर थे खिलाडियों के जुलाई 2022 में निम्रखित में से कौन नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए प्रमुख बनाए गए सुभधरुक्मार मंडल, आसीज कुमार चोहान, संधी पैसगुपता, जीडी, मलिक तो इसका एंसर है B, आसीज कुमार चोहान ये क्या बने, एनसी के नए प्रमुख बने है, इसे एनसी भी का जाता है, ये एक स्टॉक एक्सचेंज ए नेशनल, इसके नए प्रमुख कौन बने है, तो आसीज कुमार चोहान इस उमिद्वारी को भारती प्रतिभूती विनिमय बोर्ड जिसे हम सेवी कहते हैं, सेवी इससे मंजूरी देती है, सेवी का कर्ठन कप किया गया है, कमेंट बॉक्स में अंसर दीजी आपनो संयुक्त राष्ट महासभाद्वारा निमलिखित में से किस तिथी को विश्यू यूवा कौशल दिवस मनाया गया, तो इसके एंसर है डी, 15 जुलाई को संयुक्त राष्ट महासभाद्वारा 15 जुलाई 2022 को विश्यू यूवा कौशल दिवस मनाया गया, इस दिवस को मनाने का उदेश सी क्या था, यूवा के लिए बेहतर समाजी कार्थिक स्थितियों को प्राप्त कराना, जो वेरुजगारी की चुनोतियों का समाधान करने मे कारी करेगा आपका, आगे चलते हैं, क्यूस्टिन नमबर है 146, गीता को पीनाथ, गीता को पीनाथ को जुलाई 2022 में अंतर राष्टी मुद्रा कोस जिसे हम आई एमफ भी करते हैं, आई एमफ, कोस के पूर्व मुख्य अर्थसास्त्री की दीवार में समलित किया गया, इस संबन में निम्र्खित कतनों पर विचार किजिए, यह सम्मान पाने वाली पहली महिला हैं, इससे पूर्व मुख्य अर्थसास्त्री की दीवार पर चित्रित होने वाले प्रथम भारती रहुराम राजन थे, कौन से कतन सत्य हैं, तो इसका एंसर है आपका, C, एक और दो द मान पाने वाली प्रथम महिला एंवं दूसरी भारती हैं, अक्टूबर 2018 में इन्हें IMF की मुख्य अर्थसास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया था, तो यह भी पूछ सकता है कि IMF की कौन सी ऐसी महिला है, जिसे मुख्य अर्थसास्त्री की दीवार का पुरस्कार द दस्वा संस्क्रण कहां पर आयोजित हुआ, तो इसका एंसर है आपका ए बीजिंग चीन में आयोजित हुआ, जुलाई 2022 में विसुसांती मंज का दस्वा संस्क्रण बीजिक चीन में आयोजित किया गया, इस आयोजन जो है सिंग हुआ विसुविद्याले वीजिंग द्व जुलाई 2022 में निम्लखित में से किसे पियूस गोयल के अस्थान पर G20 का सिर्पन युक्त किया गया परविंदर चड़ा अमिताफ कांट सुमन एसबेरी कल्यान गांगुली तो इसका एंसर है बी अमिताफ कांट को जुलाई 2022 में अमिताफ कांट को पियूस गोयल के अस्थान पर G20 का सिर्पन युक्त किया गया है भारत एक दिसंबर 2022 से 30 दिसंबर 2023 के दोरान G20 की अधिस्ता समालेगा यहां पर कुछ गलत लिखा है हम बताते हैं आपको तो एक दिसंबर एक दिसंबर 2022 से लेके 30 नौबर 2023 तक G20 की सरस्तिया कौन समाल रहा है भारत समाल रहा है तो इसके सिर्पा कौन नियुक्ति किये गिया है तो अमिता अब कांत नियुक्ति किया है किसके अस्थान पर प्यूस गयल के अस्थान पर सुवन बेड़ी कौन से पत्पे हैं यह आप लोग कमेंट बॉक्स में एंसर दीजिए क्यूस्टिन नंबर है 149 जुलाई 2022 में उतर प्रदेश मैंगो महस्तो 2022 का योजन कहां किया गया कानपूर सीतापूर लखनव प्रियागराज तो इसके अंसर है C लखनव में किया गया जुलाई 2022 में उतर प्रदेश में मैंगो महस्तो मैंगो मतलब आम महस्तो 2022 का योजन जो है लखनव में किया गया इस दोरान आम के मेगा क्लस्टर का भी उद्घाटन किया गया मेगा मैंगो क्लस्टर के आमों को काकोरी कांड ब्रांड के रूप में टैग दिया गया है जिस हजलाई 2022 में एन्टी PC कि अंटी PC द्वारा भारत का सबसे बड़ा द्टा स comics उर्जा सयन्त रमा गुंडंण में चालू किया गया रामा गुंडंदम कहां इस्थित है कि एंटीसी द्वारा भारत का साइर। उर्जा सैंत Lönne तो इसका एंसर हो जाएगा आपका सी जुलाई 2022 में एंटी पीसी द्वारा भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर उर्जा सयंत रामा गुर्णम में लगाया गया है रामा गुर्णम जो है ते लंगाना में इस्थित है यह सोलर प्लांट इसकी छमता कितना है तो 100 मेगावाट की इसकी छमता है यह सोलर प्लांट जल सनरच्छन के उद्देश को भी पूरा करेगा एंटी पीसी लिम्टेट केंद्री सारजिनिक छेतर का एक उपक्रम है मतलब यह सरकारी है जो विद्दूत मंत्रा लेके अधिन आती है थैंक्यू फॉर वाचिंग फ्रेंट मिलते हैं ने